ट्वेंटी मई को गूगल ने अपनी पॉलिसी को अपडेट किया और जितने भी कस्टम रोम अवेलेबल थे उन सभी के अंदर ये इशू है जो हमें देखने को मिलना चालू हो गया है, जिसकी वजह से बैंकिंग ऐप काम नहीं कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन है जो कि सिक्योरिटी चेक करने के बाद ही रन करते हैं, वो सारे काम करने बंद हो गए हैं। और आज की इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि इसे आप कैसे जो फिक्स कर सकते हो अपने डिवाइस के अंदर, क्या क्या आपको प्रोसेस है जो फॉलो करना होगा। तो आज की इस वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करते रहना और मैं आपको बताऊंगा कि इससे इस तक कैसे आपको पहुंचना है, बिल्कुल सिंपल और ईजी वे में। इसके ऊपर मुझे कोई वीडियो बनाने का डिसीजन नहीं लेना था, लेकिन जब ये प्रोसेस आया मैंने सोचा कि चलो रहने देते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा ये शेयर होगा उतना जल्दी ये फेल हो जाएगा। बट अभी के टाइम पे हर जगह ये प्रोसेस अवेलेबल है, हर जगह यहाँ पे धड़ल्ले से शेयर हो रहा है और लोग फॉलो कर रहे हैं। तो मैंने डिसाइड किया चलो वीडियो बना देते हैं, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो आ चुके हैं इसके ऊपर। तो सबसे लास्ट में मैं ये वीडियो लेके आ रहा हूँ, लेकिन हाँ प्रोसेस वर्किंग है, अच्छे से फॉलो करना। मैं आपको ये Ksu के मेथड से और साथ साथ magisk दोनों के मेथड और प्रोसेस को दिखाऊंगा, ताकि आप दोनों में से कोई भी यूज करते हो तो आपको कोई दिक्कत ना आए। वीडियो को बस लास्ट तक आपको वॉच करना है। तो यहाँ पे मैंने दोनों को सिंपल कर लिया है ताकि पूरा प्रोसेस मैं आपको दिखा सकूँ, समझा सकूँ। तो जितने भी मॉड्यूल आपके पहले से अगर इंस्टॉल्ड हैं जो कि ये सारे फिक्सिंग से रिलेटेड है, तो सभी को अनइंस्टॉल कर देना। पूरा क्लीन मेथड यहाँ पे आपको फॉलो करना है, अदरवाइज आपको जो दिक्कत आने वाली है। यहाँ पे मैंने सब कुछ हटा दिया है। अब मैं यहाँ पे आपको चेक करके दिखा देता हूँ दोनों के अंदर। तो दोनों में यहाँ पे ये फेल ही आने वाला है क्योंकि ऑफिशियली अब ये खत्म हो चुका है। तो सबसे पहले कुछ फाइलों को आपको डाउनलोड करना है, जिसका ऑफिशियल पेज का जो लिंक है मैं आपको दे दूंगा, जहाँ से आपको जाके इन फाइलों को डाउनलोड कर लेना है। और अगर आप magisk से root करना चाहते हो तो भी ये मेथड वर्किंग है, अगर आप Ksu यूज करना चाहते हो तो भी ये मेथड वर्किंग है। अब रही बात magisk या Ksu से कैसे फ़ोन को root किया जाता है, ये बिल्कुल ही सिंपल तरीका है। बस इनका ए पी के magisk का रिकवरी से फ्लैश कर दो या फिर Ksu का ए पी के जी फ्लैश कर दो, उसके बाद ए पी के को अपडेट कर दो, आपका फ़ोन root हो जाएगा। बिल्कुल ही प्रोसेस ईजी है, तो इसे मैं यहाँ पे स्किप करता हूँ। आगे आते हैं, डायरेक्ट फॉलो करते हैं बाकी अदर प्रोसेस के ऊपर। तो अगर आप magisk यूज करो तो magisk को ओपन कर लो, Ksu यूज कर लो तो Ksu को ओपन कर लो। magisk के अंदर एक सेटिंग देखने को मिल जाता है ये जो कि जैसे, इसे आपको ऑन नहीं करना है, इसे ऑफ ही रहने देना है, जबकि ऐसा ऑप्शन आपको जो Ksu में देखने को नहीं मिलता, तो इधर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब आएंगे मॉड्यूल के ऊपर, दोनों के ऑप्शन में मॉड्यूल आपको मिल जाएगा, इंस्टॉल का ऑप्शन रहेगा कुछ इस तरीके से। आपको अपने फाइल को ब्राउज करना है, अगर नहीं मिलता है तो यहाँ पे ट्रिपल डॉट वगैरह मिलेगा, इस तरीके से आप स्टोरेज को ब्राउज कर सकते हो और जहाँ पे भी आपने फाइल को डाउनलोड करके रख रखा है वहाँ पे आप है जो जा सकते हो। तो मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। ठीक है, अब सबसे पहले आपको जो, जो भी यहाँ पे फाइलें दिखाई दे रही है वन बाई वन करके सिलेक्ट करते जाना है और यहाँ पे इंस्टॉल करते जाना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे जैसे इंस्टॉल होता है रिबूट का ऑप्शन आएगा, आपको रिबूट नहीं करना है, बैक पे क्लिक कर देना है, फिर से इंस्टॉल पे जाना है, यहाँ पे ये जो ऑप्शन है इन्हें सेलेक्ट करना है और ओके करते जाना है। वन बाय वन सभी फ्लैश होते जाएंगे। लेकिन एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो ट्रिकी एड ऑन मॉड्यूल है इसे इंस्टॉल नहीं करना है, इसे सबसे लास्ट में करना है।
तो यहाँ पे ये तीनों आ चुका है, लेकिन यहाँ पे हम देखें तो सिर्फ दो ही आया है, एक रह गया है ट्रिकी के बाद ये, तो इसे भी हम यहाँ पे इंस्टॉल कर लेंगे। तीनों हो चुका है। अब तीनों हो जाने के बाद आपको सिस्टम को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। आप यहाँ से कर सकते हो, जो ऑप्शन आता है यहाँ पे ऑप्शन आता है, या फिर मैनुअली फोर्सफुली भी आप यहाँ पे रीस्टार्ट कर सकते हो अपने फ़ोन को, जैसे भी आपको ठीक लगे। बूट हो जाने के बाद आपको अपने फ़ोन का जो भी magisk यूज करो या Ksu उसे ओपन कर लेना है। अभी के टाइम पे जब मैं वीडियो बना रहा हूँ यहाँ पे वर्जन है magisk का 29.0 और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे ksu next है, आप Ksu भी यूज कर सकते हो, इसका वर्जन भी आपको दिखाई दे रहा होगा। अब फिर से मॉड्यूल के ऑप्शन पे आ जाना है। अब यहाँ पे तीनों आपको प्रॉपर दिखाई दे रहे हैं, एक्टिव हो चुके हैं, बट एक जो लास्ट वाला ऑप्शन था उसे भी आपको यहाँ पर अब इस तरीके से इंस्टॉल करना है, जो कि ट्रिकी एड ऑन मॉड्यूल है। इसको सबसे लास्ट में करना है और यहाँ पे इस तरीके से दोनों पे ओके कर देंगे, ये आपका फ्लैश हो जाएगा। रिबूट का साइन आएगा, एक बार फिर से हमें रिबूट कर लेना है। रिबूट होने के बाद आपको अपने एप्लीकेशन को ऑन करना है, आपका जो भी है magisk या Ksu वगैरह। उसके बाद आपको जाना है मॉड्यूल के ऑप्शन के ऊपर। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ट्रिकी स्टोर के ऊपर ओपन का ऑप्शन, यहाँ पे एक्शन का बटन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे वेब यूआई को डाउनलोड करेगा, जो कि आपके फ़ोन के अंदर नहीं रहेगा जब आप magisk यूज करोगे, जबकि Ksu के अंदर ये पहले से इंस्टॉल्ड रहता है। तो यहाँ पे हम होने देंगे, इस तरीके से root का परमिशन आएगा, हम दे देंगे। ये एक एक्स्ट्रा स्टेप है जो कि हमें Ksu के अंदर करने को नहीं पड़ता। अब इस तरीके से ये वेब ओपन हो जाएगा, हम इसे जो बैक कर देंगे, क्लोज कर देंगे, होम पे आ जाएंगे। अब ये इंस्टॉल्ड हो चुका है जो कि पहले से नहीं था। अब इस तरीके से आपको ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको टैप कर देना है। यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे जो प्ले का आइकन है इस पे टैप कर देना है और यहाँ पे जो फैच PIF JSON लिखा हुआ है इस पर क्लिक कर देना है। ये यहाँ पे इंस्टॉल करेगा, पैच वगैरह करेगा, यहाँ पे इंस्टॉल करेगा, पैच वगैरह करेगा। यहाँ पे पिक्सल 6 दिखाई दे रहा है, ये हर डिवाइस में डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, ऊपर नीचे करते रहेगा। यहाँ पे आप देखो कि 9 प्रो लिखा हुआ आ रहा है, जबकि यहाँ पे 6 प्रो है, उससे टेंशन नहीं है। अब हम क्या करेंगे, बैक कर देंगे। अब यहाँ पे आपको दिखाई देगा ट्रिकी स्टोर ओपन का ऑप्शन, यहाँ पे ट्रिकी स्टोर है, इसे ओपन करेंगे और यहाँ पे इसे ओपन करेंगे। अब दोनों का यूजर इंटरफेस सेम हो चुका है। अब यहाँ पे जो मेनू का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देंगे, दोनों में आपको ऑप्शन दिखाई देगा सिलेक्ट ऑल का, सिलेक्ट ऑल करेंगे। उसका ट्रिपल पे क्लिक करके यहाँ पे डीसिलेक्ट अननेसेसरी पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद फिर से है जो ट्रिपल डॉट पे क्लिक करेंगे और हमें दिखाई देगा सेट वैलिड की बॉक्स, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे जो सेव का ऑप्शन है इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे, सेव हो गया। इस पे क्लिक करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक सेट सिक्योरिटी पैच, इस पे हम टैप कर देंगे, यहाँ पे भी हम टैप करेंगे, इस तरीके से ओपन होगा। हमें जो यहाँ पे गेट के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे भी गेट के ऊपर क्लिक करना है। कुछ ही सेकंड में स्विच करके आपको यहाँ पे सिक्योरिटी पैच वगैरह को अपडेट करके शो कर देगा टाइम डेट के हिसाब से। अब यहाँ पे हम सेव करेंगे, वंस अगेन यहाँ पे हम सेव कर देंगे। सेव करने के बाद अब सिंपल कुछ नहीं करना है, आपको होम पे आना है, एक बार आप चेक करना है। यहाँ पे जैसे आप चेक करोगे आपको क्या दिखाई देता है कि स्टिल फेल दिखाई दे रहा है। रीजन ये है कि जितने भी आप AOSP रोम यूज करते हो उसके अंदर एक यहाँ पे बाईपास का सेटिंग ऑलरेडी दिया हुआ रहता है जो कि पहले से ऑन रहता है। तो यहाँ पे आप सर्च कर लेना या फिर आपको पता है कि सेटिंग में किस जगह पे वहाँ पे आप ब्राउज कर सकते हो, जो कि प्ले स्टोर इंटीग्रिटी फिक्स है। ये आपको दिखाई देगा, इसे आपको सिंपली जो ऑफ कर देना है। जैसे आप ऑफ करोगे आपका डिवाइस एक बार रीस्टार्ट होगा और ये स्पेशली आपके ए एस पी रोम के अंदर होता है, कस्टम रोम के अंदर होता है। यहाँ पे जैसे डिवाइस हमारा रीस्टार्ट होता है, हम आएंगे यहाँ पे चेकिंग वाले एप्लीकेशन के ऊपर जो कि आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा और यहाँ पे आप चेक करेंगे। आप यहाँ पे देख पाओगे कि अब हमारा जो सक्सेसफुली जो पास हो गया है अच्छे तरीके से और आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिल रहा। तो इस तरीके से इजीली ये प्रोसेस फॉलो करते हुए आप पास कर सकते हो, चाहे आप Magisk यूज कर रहे हो या फिर आप Ksu या ksu next यूज कर रहे हो। बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका है, बस इजी तरीके से आपको फॉलो करते जाना है। अगर नहीं समझ में आता तो वीडियो रोक रोक के दोबारा प्ले करके चेक करो और आपका काम बन जाएगा। आई होप कि ये वीडियो हेल्प करने वाला है, तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में लेके आता रहूँ। और एक रिक्वेस्ट ये भी रहेगा कि इसे बार बार चेक मत करते रहना, क्योंकि जितना ज़्यादा आप इसे चेक करोगे बार बार उतनी जल्दी इसके फेल होने के चांसेस बढ़ते हैं। तो बस आपको एक बार ये प्रोसेस कर लेने के बाद जब फिक्स हो जाता है इसे चेक नहीं करना, आपको अपने एप्लीकेशन को यूज करते रहना है। जब एप्लीकेशन के अंदर दिक्कत वगैरह आती है तब जाके आप यहाँ पे एक बार चेक कर लेना दोबारा, अदरवाइज इसे क्रॉस चेक मत करना, क्योंकि आप जितना ज़्यादा चेक करोगे उतना ज़्यादा ही है जो आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, जल्द आपके फ़ोन के अंदर ये फेल हो जाएंगे। जैसे कि अभी जो ट्वेंटी मई को गूगल ने सब चीज़ ब्लॉक कर दिया था, लेकिन इस प्रोसेस से फिर से आप है जो अनब्लॉक कर सकते हो, फिक्स कर सकते हो। और मे बी इन फ्यूचर ये फिर से ब्लॉक होता है तो कोई नया प्रोसेस आ जाएगा, तो फिर से मैं ट्राई करूँगा कि ये मेथड शेयर कर दूँ। उसके लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.